Hello everyone, welcome to my channel CAIIB with ASHOK। तो फ्रेंड्स, एक नोटिस आया हुआ है CAIIB की तरफ से, जो कि आपके ABM के री एग्जामिनेशन के बारे में है। ओके, तो जो आपका ABM का पेपर हुआ था एडवांस बैंक मैनेजमेंट का, जो कि 10 जून को आपने पेपर दिया था, ठीक है, उस पेपर में क्या प्रॉब्लम हुई थी कि पूरा का पूरा जो है, अ, पेपर नहीं दिखता था आपको, मतलब कहने का क्वेश्चंस जो थे, केस स्टडी वगैरह थी, वो पूरी दिखती नहीं थी स्टूडेंट्स को। ओके, डेटा उसमें छिपा रहता था, लोग देख नहीं पाते थे, जिसकी वजह से CAIIB की तरफ से एक नोटिस आया था कि फर्दर कोर्स ऑफ एक्शन हम आपको बताएंगे क्या करना है। तो उसी में उन्होंने इस पेपर को रीशेड्यूल किया हुआ है। ओके, तो अब आप लोग कुछ क्वेरीज रहती हैं, डिस्पाइट नोटिफिकेशन कुछ लोगों को कुछ चीज़ें नहीं क्लियर होती, बड़ी सीधी सी बात होती है, हर बात हर आदमी को समझ में ज़रूरी नहीं होती है। तो अब पहला ABM का पेपर जो 10 जून को हुआ था वो अब 8 जुलाई को फिर से है। दूसरा सवाल, क्या सभी को देना है? नहीं, लगभग इन्होंने 70 से 75 सेंटर सेलेक्ट किए हुए हैं जहां पर इन्होंने पाया है कि ये एरर है, उन्हीं पर ही दोबारा एग्जाम होगा, हर जगह पर ये एग्जाम नहीं होगा। दो बातें हो गई। पहली बात, एग्जाम कब है? 8 जुलाई को। सभी लोगों को देना है? नहीं, अभी मैं लिस्ट दूंगा कि कौन से सेंटर पर आपका री एग्जाम होगा। अब अगर उस लिस्ट में आपका सेंटर नहीं है, से मान लीजिए आपने कानपुर के एक सेंटर से एग्जाम दिया, आपको भी ये प्रॉब्लम आई है, लेकिन जो लिस्ट है उसमें आपका सेंटर अगर नहीं है तो आप एग्जाम नहीं दे पाओगे। क्लियर सी बात है, आप कुछ नहीं कर सकते। बहुत कर सकते हैं तो मेल कर सकते हैं कि जो है सर हमारे सेंटर पे भी प्रॉब्लम थी, care at the rate I I B F dot O R G, ठीक है, इस पर आप मेल कर सकते हैं अगर आप चाहें तो, ठीक है। अब आइए दिखाता हूं मैं आपको कि कौन-कौन से सेंटर आपके सेलेक्ट हुए हैं। अगला है कि मान लो अब इसमें दो तरीके के लोग हैं। दो तरीके कैसे? एक ऐसे होंगे जो पास हो गए होंगे, वो कह रहे होंगे कि हे भगवान मैं आपसे <laughs> दुआ मनाता हूँ कि दोबारा ना एग्जाम करो ना, एक बार किसी तरह से मैं 50 ले आया हूँ, अब मैं दोबारा नहीं बैठूंगा। तो उनका क्या होगा? तो उनके लिए भी विकल्प है इसमें, मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो ABM का जो पेपर हुआ था उसमें देखने में जो है केस स्टडी वगैरह देखने में प्रॉब्लम हुई थी, जिसकी वजह से इसको जो है रीशेड्यूल कर दिया गया है 8 जुलाई को ABM का आपका पेपर। उसके बाद में इन्होंने कहा कि मान लो कि अगर आप एग्जाम में नहीं अपेयर होते, री एग्जामिनेशन हो रहा है पर आप अगर एग्जाम में अपेयर नहीं होते, से आपके 50 नंबर आए हुए हैं और आप एग्जाम देने नहीं जाते दोबारा, तो आपका 50 नंबर ही फाइनल स्कोर माना जाएगा और आप पास हैं। यानी जो पास हैं वो एग्जाम ना दें, सिंपल सी बात। अगर आप ABM के पेपर में पास हैं, एग्जाम भले ही रीशेड्यूल है आपके सेंटर का, आप मत जाइए, आपको पास माना जाएगा। क्योंकि इन्होंने कहा हुआ है कि जो एक, देखिए, candidate who appear at the re examination in the ABM subject on 8 July 2023 may kindly note, उन्हें नोट करना चाहिए कि marks secured in re exam will be considered as final.
मतलब जो आप री एग्जाम में मार्क्स लाओगे उसे फाइनल माना जाएगा। अभी मान लीजिए आपके बयालीस आए हुए हैं, री एग्जामिनेशन में आपके साठ आ जाते हैं, से आ जाएंगे साठ, कोई बड़ी बात नहीं है, तो उसे फाइनल माना जाएगा किसको, जो आप री एग्जाम में आपके मार्क्स आएंगे। अब and previously scored marks will not be considered, और पहले जो आपके नंबर थे उसको छोड़ दिया जाएगा। दूसरा केस है in case of candidates who do not appear in re exam. अब कुछ कैंडिडेट ऐसे हैं जो अगर दोबारा एग्जाम में नहीं अपीयर होते, री एग्जाम में नहीं अपीयर होते, तो उनके जो ओरिजिनल मार्क्स मिले थे एग्जाम में, दस जून को जो एग्जाम हुआ था उसमें जो ओरिजिनल मार्क्स मिले थे, सोचिए आपके बासठ नंबर है एबीएम के, दस जून को जो एग्जाम हुआ था आपका, तो इसका मतलब आप री एग्जाम में मत अपीयर होइए, यही आपका फाइनल मार्क्स हो जाएगा। ओके, तो दोनों सिनारियो हो गए, सिंपल सी बात है, इसमें चित भी आपकी है पट भी आपकी है, सिंपल सी बात है। अगर आप पास हैं बिल्कुल अपीयर मत होइए, दोबारा री एग्जाम में मत जाइए, आप पास हैं ऑलरेडी। अगर आप फेल हैं, आपके जो है पैंतालीस नंबर हैं या बयालीस नंबर हैं, आपको मार्क्स चाहिए और, तो आप रीअपेयर होइए, मान लीजिए इसमें साठ आ गए, आपके सत्तर आ गए, तो आपका जो फाइनल स्कोर होगा वो माना जाएगा। ठीक है, तो पास हैं मत जाइए, यही कह रहा है। If you are पास, आपका जो पहला एग्जाम हुआ था ओरिजिनल मार्क्स जो आपको दस जून को मिले थे वही कंसिडर कर लिया जाएगा। अगर आप रीअपेयर होते हैं तो उसमें जो मिलेगा, सोचो खतरों के खिलाड़ी हैं, आपको लगता है कि साठ नंबर मेरे आए हैं और मुझे साठ अच्छा नहीं लगता, मैं पचहत्तर चाहता हूँ, ठीक है, पचहत्तर चाहते हो अपीयर हो जाओ, लेकिन सोचो अगर साठ आया हुआ रीअपेयर करते समय आपके अड़तालीस अगर आ गए तो ये अड़तालीस आपके फाइनल हो जाएंगे। तो खतरों के खिलाड़ी ना बनिएगा, ये CAIIB है, बहुत रिस्की होता है गेम। ठीक है, तो मेरे ख्याल से मैंने आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दिए कि किसको देना है एग्जाम, किसको नहीं देना है एग्जाम। अब रही बात कि किनके रीशेड्यूल हुए हैं, तो ये पीडीएफ है, IIBF की वेबसाइट पर है अवेलेबल, टेलीग्राम चैनल पर है, और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको अवेलेबल करवाई जाएगी। ठीक है, तो देखिए अगरतला है, आ-, आगरा है, अहम, अहम, अहमदनगर है, अजमेर है, अलीगढ़ है, मैं पढ़ भी नहीं पाऊंगा शायद ये सारे नाम, एक बार आप देखिए। ठीक है, चेन्नई, एटा, कल्याण, कोटा, मंडी, मानसा, नासिक, प्रयागराज, राजकोट, रांची, रतलाम है ना, उसके बाद में सांगली, सूरत, तिनसुकिया, त्रिची, हजारीबाग, इंदौर, झांसी और बड़ोदरा। ये टोटल पचहत्तर सेंटर हैं फ्रेंड्स जो इन्होंने, जिनको इन्होंने मार्क आउट किया है। अब इन पचहत्तर सेंटर में मान लीजिए आपका एग्जामिनेशन सेंटर नहीं है और आप फेल हैं, तो बैड लक ही कहिए। अगर आपको ये प्रॉब्लम फेस हुई है और इसमें इस लिस्ट में उसका नाम नहीं है, तो जिन जो इन्होंने फ़ोन करके या फिर जो भी तरीका होगा उससे सबसे पूछा होगा, और जिन सेंटर से जेन्युइन राय आई है कि हाँ वाकई स्टूडेंट्स को यहाँ प्रॉब्लम हुई, वो उन पर रीशेड्यूल कर दिया है इन्होंने। ठीक है, तो ये हो गया। पीडीएफ देख लीजिए, आपका अपना एग्जामिनेशन सेंटर इसमें है कि नहीं है। मेरे ख्याल से ये हाँ अल्फ़ाबेट वाइज इन्होंने सॉर्टिंग कर रखी है, A B C D F G H I J K L की तरह चल रहा है। ठीक है, तो ध्यान देंगे।
Eligible candidates of below mention centre will also be notified by email separately. आपको ईमेल भी आएगा, जितने इस सेंटर के जितने भी 75 सेंटर्स के जो भी स्टूडेंट्स हैं, जो भी कैंडिडेट्स हैं, उनको ईमेल आएगा। आपको फिर से जो है अपना एडमिट कार्ड चार दिन पहले डाउनलोड करना होगा। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप लिख सकते हैं re exam at the rate this, ठीक है। तो अगर जैसे आपके एग्जामिनेशन सेंटर पर आ, नहीं चल रहा था जो है सिस्टम और आपको ये प्रॉब्लम फेस हुई है तो ये मेल आईडी लिख लीजिए, हो सकता है कि इस पर आपके ईमेल डालने से कुछ बात बन जाए। और ये काम आपको 28 जुलाई से पहले पहले कर देना है, 28 जुलाई से पहले पहले आप ये चीज़ कर लेंगे इस काम को, ठीक है। तो ये हो गया फ्रेंड्स जो है। अच्छा, एक और बात यहाँ पर मैं अब आपको बता दूँ कि फ्रेंड्स एक खासियत होती है, पता है IIBF के री एग्जामिनेशन की खासियत होती है, जो कि मैं रेगुलरली फॉलो कर रहा हूँ तो मुझे आइडिया है। क्वेश्चन आपको रिपीट मिलेंगे, जो क्वेश्चन आपने एग्जाम में दिए हैं, जो एग्जैक्टली आपने दिए हैं, सत्तर परसेंट क्वेश्चन वही मिलेंगे, तीस परसेंट नए होंगे, लेकिन सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन आपके वही आपको रिपीट करके ये दे देंगे। तो भाई देखो, आप फेल हुए हैं, आप इसका मतलब एग्जाम में अपेयर हुए थे। अगर आप एग्जाम में अपेयर हुए हैं इसका मतलब कुछ दिमाग में आपके क्वेश्चंस होंगे। इसीलिए कहा जाता है कि शेयरिंग is caring, share करिए। अगर आप क्वेश्चन शेयर करते हैं, हमारे टेलीग्राम चैनल पर शेयर करते हैं या कहीं से भी शेयर करते हैं, तो आपको फायदा करता है। अभी रिक्वेस्ट करूंगा आप लोग थोड़ा सा ब्रेन स्टॉर्मिंग करिए, बैठिए और बैठ करके कुछ क्वेश्चन जो आपको याद आते हैं, हमारा टेलीग्राम चैनल देख लीजिए, वहाँ पर भी लोग टॉपिक या क्वेश्चन शेयर करते रहते हैं, वहाँ से उठाइए और खुद भी अगर आपको रिकॉल होता है तो वो क्वेश्चन लिख लीजिए, क्योंकि एग्जैक्टली चांसेज है कि क्वेश्चन वही मिल जाए। जैसे अगर स्विफ्ट का फुल फॉर्म पूछा गया है, if they have asked the full form of Swift, believe me, it will be there, Swift will be there. Example दे रहा हूं, है ना। एस एम ए जैसे पूछा है, अगर S M A one, S M A two पूछा है, hundred percent question will be there, इससे क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। इसी तरीके से जो भी क्वेश्चन उन्होंने पूछे हैं वो रिपीट होंगे। तो बेहतर है कि देखिए पूरा तो पढ़िए ही, मैं उससे आपको मना नहीं कर रहा हूँ, you should study everything, लेकिन प्रिसाइजली आपको वो चीज़ जरूर करनी है जो साठ से पचास से साठ क्वेश्चंस आपको इधर उधर से मिल जाते हैं, फिफ्टी टू सिक्सटी क्वेश्चन जो आपको रिकॉर्ड मिलते हैं, इनको तो एकदम मतलब मग्गू बन के जाइए, मग्गू बोले मतलब कि रट के जाइए, एकदम ध्यान करके जाइए कि उसमें से ना गड़बड़ होने पाए, ठीक है। फिर वही मैं कह रहा था कि अगर आपके बयालीस आए हैं ना तो आपके सिक्सटी मार्क्स आ जाएंगे। ये मैं इसीलिए ही कह रहा था, क्यों कह रहा था, क्योंकि अगर सोचो फ्रेंड्स कि आप thirty to thirty five question भी अगर याद करके ध्यान करके जाते हो तो इनको तो सीधे आंसर ही करना है ना। और अगर आप थर्टी से थर्टी फाइव क्वेश्चन के आंसर डायरेक्टली कर देते हो और बाकी में तुक्का भी लगाते हो और सोचो कि बीस भी क्वेश्चन के तुक्के लग जाते हैं तो आपके पचपन मार्क्स आने के श्योरिटी रहती है, क्योंकि माइनस मार्किंग नहीं है, ठीक है। तो I believe कि मैंने आपको सब कुछ क्लियर कर दिया है, ठीक है। फिर भी, फिर भी आप लोगों को एक बार फिर से बताता हूँ, क्योंकि क्वेरी आप लोग करते हो, बार बार एक ही बात को पूछते हो। पहला, क्या सबके लिए है? नहीं, ये सबके लिए नहीं है। केवल जो ये पचहत्तर सेंटर्स की लिस्ट दे रखी है पीडीएफ में, इन्हीं पचहत्तर सेंटर के स्टूडेंट्स के लिए है। उसके बाद में इन्हीं पचहत्तर सेंटर में से कोई एक सेंटर मेरा है लेकिन मैं पास हूं, तो क्या मुझे दोबारा अपीयर होना चाहिए? नहीं, आप मत जाइए। अगर आप पास हैं तो भूल जाइए कि आपके साथ कुछ ऐसा हुआ भी है, चिल मारिए, आप पास हैं तो पास हैं, काम खत्म। सर मैं फेल हूं, मेरे अड़तालीस नंबर आए हैं और मुझे बावन नंबर चाहिए ताकि मेरा टोटल जो है 250 हो जाए। कुछ लोग ऐसे भी होंगे, है ना, जिनके 48 आए हैं और अब बावन आ जाते तो 250 हो जाते। अगर ऐसी सिचुएशन में है तो बिल्कुल दोबारा जाइए, है ना, क्योंकि फेल तो आप ऑलरेडी हैं और आपको चार नंबर और चाहिए, तो अपीयर करिए और कोशिश करिए बावन पचपन नंबर ला करके अपना ढाई सौ भी पूरा कर लीजिए। तो अगर आप फेल हैं अपीयर होइए, पास हैं मत अपीयर होइए, सभी के लिए नहीं है, केवल सेलेक्टेड सेंटर्स के लिए ही है। कब एग्जाम है? 8 जुलाई को एग्जाम है। प्रिपरेशन अपनी करिए। उसके बाद में क्वेश्चंस रिपीट होंगे, जो आपसे पहले पूछा गया वही फिर पूछा जाएगा। सत्तर परसेंट, साठ से सत्तर परसेंट क्वेश्चन आपको सेम मिल जाएंगे। सो बेटर जो है क्वेश्चंस रिकलेक्ट करिए, हो सके टेलीग्राम चैनल है हमारा, हमारा व्हाट्सअप नंबर है, आ, मेरा नंबर है nine four nine four seven eight seven eight eight two. इस नंबर पर आप टेलीग्राम कर सकते हैं, इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं। अगर आप लोग शेयर कर देंगे तो मैं यहाँ पर एक सेशन ले लूँगा, एक क्लास करवा दूंगा जिसमें हम वो क्वेश्चंस डिस्कस कर देंगे जो कि आए हुए हैं, तो वो हमेशा हर किसी को बेनिफिट करते हैं, ठीक है। तो मेरी रिक्वेस्ट रहेगी, अगर आप में से सौ दो सौ लोग भी अगर एक एक क्वेश्चन शेयर करते हैं तो सौ दो सौ क्वेश्चन आते हैं। हो सकता है उसमें से रिपीटेड क्वेश्चन भी हो, लेकिन तब भी सर्टनली हम आ, मतलब चालीस से पचास क्वेश्चन के बीच में कलेक्शन किया जा सकता है, ये कोई बड़ी बात नहीं होती है। तो होप आपको बातें समझ में आ गई होंगी। Thank you so much friends and all the best for your examination.